Hello friends, welcome to study with king production YouTube channel. दोस्तों, आज की ये वीडियो जो है आपके आने वाली किसी भी एग्ज़ाम के लिए, खास करके Railway GROUP D और एनटीपीसी के लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इसी एक वीडियो में जो है हम लोग Railway सामान्य अध्ययन के RRB JE 2019 के प्रीवियस ईयर प्रश्नों को पढ़ने वाले हैं। और जितने भी प्रश्न हैं यहाँ पर देखने को मिलेंगे आपको, सभी जो है वन अप्रोच के रूप में है सही प्रश्न। दोस्तों, इससे पहले हम लोगों ने जो है पार्ट फोर तक के वीडियो आप लोग को प्रोवाइड करा दिया था। अगर आप लोगों ने पार्ट फोर तक के वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो आपको उस वीडियो का जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप वहां से लिंक से देख सकते हैं एक से चार तक पार्ट को। और अब जो है हम लोग पार्ट फाइव को पढ़ने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ वैसे आपको उस वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले मिल जाए। तो गाइस चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, देखिए, जीव विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? तो जीव विज्ञान का जनक जो है अरस्तु को माना जाता है। नेक्स्ट है, विटामिन डी की कमी से क्या होता है? तो विटामिन डी की कमी से जो है सूखा रोग होता है, यानी कि रिक्टस होता है। नेक्स्ट है, बासी मक्खन में दुर्गंध किसकी वजह से होता है? तो बासी मक्खन में जो दुर्गंध होता है यह ब्यूटेराइक अम्ल के कारण होता है। ब्यूटेराइक अम्ल के कारण जो है बासी मक्खन में दुर्गंध आता है। नेक्स्ट है, चंद्रमा की वह कौन सी अवस्था है जिसमें चंद्रमा पूर्णतया उज्जवल होता है, जहां चंद्रमा आकार में लगभग पूर्ण गोलाकार होता है? तो चंद्रमा की जो है पूर्ण चांद जो है पूर्ण चंद्र अवस्था, जिसमें चंद्रमा जो है पूर्णतया उज्जवल होता है और जहां चंद्रमा आकार में लगभग पूर्ण गोलाकार होता है। पूर्ण चंद्र जो है अवस्था में वह उज्जवल होता है और चंद्रमा का आकार जो है लगभग पूर्ण गोलाकार होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर की जांघ में पाई जाने वाली सबसे लंबी हड्डी का क्या नाम है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। मानव शरीर की जांघ में पाई जाने वाली सबसे लंबी हड्डी का नाम फीमर है। नेक्स्ट है, दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि जो है पंद्रह सौ छप्पन से इकसठ ईस्वी थी। नेक्स्ट है, एक गोलीय दर्पण और उसके पतले गोलीय लेंस दोनों की फोकल दूरी दस सेंटीमीटर है, तो दर्पण और लेंस के किस प्रकार के होने की संभावना है? तो दर्पण और लेंस जो है दोनों अवतल प्रकार की होने की संभावना होती है। नेक्स्ट है, खच्चर किसके संकरण से उत्पन्न एक संकर प्रजाति है? तो खच्चर जो है नर गधा और मादा गधा के संस्करण जो है यानी कि दोनों के मिलने से उत्पन्न होने वाले एक संकर प्रजाति है। तो नर गधा और मादा घोड़ा के मिलने से जो है क्या बनता है, एक खच्चर उत्पन्न होता है।
नेक्स्ट है, क्षार स्वाद में कैसे होते हैं? तो क्षार जो है स्वाद में कड़वे होते हैं। नेक्स्ट है, ग्लेशियर एसिटिक अम्ल जो है कैसा होता है? तो ग्लेशियर एसिटिक अम्ल जो है पानी से मुक्त हंड्रेड परसेंट एसिटिक अम्ल होता है। नेक्स्ट है, डीएनए अणु का दोहरा कुंडलित मॉडल किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो डीएनए अणु का दोहरा कुंडलित मॉडल जो है वाटसन और क्रिक के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। नेक्स्ट है, एफडीआई का पूर्ण रूप क्या होता है? तो, तो एफडीआई का पूर्ण रूप होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। नेक्स्ट है, मुंशी प्रेमचंद्र जो है किस क्षेत्र से संबंधित है? तो मुंशी प्रेमचंद्र जो है साहित्य के क्षेत्र से संबंधित है। नेक्स्ट है, नीले हरे शैवाल में क्या होता है? तो नीले हरे शैवाल में जो है थाइलेकाइड झिल्ली होती है, थाइलेकाइड मेम्ब्रेन होता है नीले हरे शैवाल में। नेक्स्ट है, किसी दिए गए डेटा की सततता को किसके मान से निर्धारित किया जा सकता है? तो किसी दिए गए डेटा की सततता को जो है मानक विचलन मान से निर्धारित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, कौन सा अणु संयोजकता के साथ बदल जाती है? तो तुल्यांकी भार, तुल्यांकी भार जो अणु होता है यह संयोजकता के साथ बदल जाती है। नेक्स्ट है, भीम का पूर्ण रूप क्या है? तो भीम का पूर्ण रूप होता है Bharat interface for money. Bharat interface for money जो है भीम का पूर्ण रूप होता है। नेक्स्ट है, साइकिल और ऑटोमोबाइल की ब्रेक प्रणाली में ब्रेक पैड पर उपयोग किस लिए किया जाता है? तो साइकिल और ऑटोमोबाइल की ब्रेक प्रणाली में जो है ब्रेक पैड का उपयोग घर्षण को बढ़ाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, भूटान, चीन और म्यांमार की सीमा जो है किस राज्य से जुड़ी है? तो भूटान, चीन और म्यांमार की सीमा जो है अरुणाचल प्रदेश राज्य से जुड़ी हुई है। नेक्स्ट है, कॉर्क पानी में क्यों तैरती रहती है जबकि लोहे की कील जो है डूब जाती है पानी में? तो कॉर्क पानी में तैरती रहती है जबकि लोहे की कील जो है डूब जाती है। क्यों? क्योंकि उनके घनत्व में अंतर के कारण जो है, यानी कि कॉर्क जो है घनत्व में हल्का होता है और लोहा जो है, लोहे की कील या जो है इसका घनत्व अधिक होता है पानी से, तो इसलिए जो है वो डूब जाती है। नेक्स्ट है, एक ठोस का आकार दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक शंकु पर लगाए गए उतनी ही त्रिज्या वाले अर्धगोले जैसा है और शंकु की ऊंचाई इसकी त्रिज्या के बराबर है, तो इस ठोस का आयतन कैसा होगा? तो इस ठोस का आयतन जो है एट पाई सेंटीमीटर क्यूब होगा। नेक्स्ट है, किस नदी को शोक की नदी कहते हैं? यानी कि किस नदी को शोक की नदी भी कहता है? तो दामोदर नदी को जो है शोक की नदी कहता है। नेक्स्ट है, आपतन कोण की ज्या साइन और अपवर्तन कोण की ज्या यानी साइन के अनुपात को क्या कहते हैं? तो आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या के अनुपात को जो है अपवर्तनांक कहते हैं, यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। नेक्स्ट है, एस्टिग्मेटिज्म जो एक बीमारी है जो मनुष्य के किस अंग को प्रभावित करती है? तो एस्टिग्मेटिज्म जो बीमारी है यह आँख को यानी मानव के आँख के अंग को प्रभावित करती है। नेक्स्ट है, आवर्त काल की एसआई इकाई क्या है? तो आवर्त काल की एसआई इकाई जो है क्या है? सेकेंड है। नेक्स्ट है, सल्फर का परमाणु क्रमांक क्या है? तो सल्फर का परमाणु क्रमांक जो है सोलह होता है।
नेक्स्ट है, कौन सी पृथक्करण तकनीकी का उपयोग रेत से लोहे के पिनों के पृथक्करण के लिए किया जाता है? तो चुंबकीय पृथक्करण तकनीक जो है इसी का उपयोग रेत से लोहे के पिनों के पृथक्करण के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, परमाणु क्रमांक आठ वाले किसी समूह संख्या और आवर्त संख्या क्रमशः जो है कैसे होता है? तो परमाणु क्रमांक आठ वाले तत्वों की समूह संख्या कितनी होती है? सोलह, और आवर्त संख्या कितनी होती है उसकी? दो होती है। अब हम लोग जो है RRB JE CBT तीस पाँच दो हज़ार उन्नीस के शिफ्ट दो को पढ़ेंगे। तो पहला प्रश्न है, विटामिन ए सक्रिय रूप है किसका? तो विटामिन ए जो है सक्रिय रूप है रेटिनॉल का। नेक्स्ट है, सौरमंडल का कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे नज़दीक है? तो सौरमंडल का जो है बुध ग्रह जो है सूर्य के सबसे नज़दीक है। नेक्स्ट है, केरल में कौन सा शास्त्रीय नृत्य लोकप्रिय है? तो केरल में जो है कथकली शास्त्रीय नृत्य जो है लोकप्रिय है। नेक्स्ट है, अवतल दर्पण के पीछे आभासी, सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को कहाँ रखा जाना चाहिए? तो अवतल दर्पण के पीछे आभासी, सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए जो है वस्तु को ध्रुव पी और फोकस एफ के बीच रखा जाना चाहिए। नेक्स्ट है, वह तत्व कौन सा है जिसकी तीसरी आवर्त में इलेक्ट्रॉन बंधुता शून्य होती है? तो आर्गन तत्व जो है, आर्गन तत्व की जो है तीसरे आवर्त में इलेक्ट्रॉन बंधुता शून्य होती है। नेक्स्ट है, एस्कॉर्बिक एसिड को और किस नाम से भी जाना जाता है? तो एस्कॉर्बिक एसिड को विटामिन सी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, तांबे को इसके लवण के घोल से किस धातु द्वारा विस्थापित किया जा सकता है? तो तांबे को इसके लवण के घोल से जो है जस्ता धातु द्वारा विस्थापित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, एथेन का अणुसूत्र जो है सी टू एच सिक्स है और इसमें होते हैं, तो इसमें कितने सहसंयोजी बंध होते हैं? तो एथेन का अणुसूत्र जो है सी टू एच सिक्स है और इसमें जो है सात संयोजी बंध होते हैं। नेक्स्ट है, चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना कब हुई थी? तो चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना जो है उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट है, किसी मशीन के गतिशील पुर्जों में प्रयुक्त तीन मुख्य स्नेहक कौन से हैं? तो किसी मशीन के गतिशील पुर्जों में प्रयुक्त तीन प्रमुख स्नेहक जो है कौन कौन होते हैं? तेल, ग्रीस और ग्रेफाइट होते हैं। नेक्स्ट है, वह कौन सा खंडित तना है यानी कि सेगमेंटेड स्टीम है जो भूमि के अंदर क्षैतिज दिशा में बढ़ते हैं? तो राइजोम जो है खंडित तना है जो भूमि के अंदर क्षैतिज दिशा में बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, त्वचा की बाह्यतम परत को क्या कहता है? तो त्वचा की बाह्यतम परत को एपिडर्मिस कहते हैं। नेक्स्ट है, लैक्टोमीटर जो दूध के नमूने की शुद्धता निर्धारित करने के लिए उपयोग किया जाता है किस सिद्धांत पर काम करता है? तो लैक्टोमीटर जो है दूध के नमूने की शुद्धता निर्धारित करने के लिए उपयोग किया जाता है, यह जो है आर्किमिडीज के सिद्धांत पर काम करता है।
नेक्स्ट है, प्रति सेकेंड एक कूलाम विद्युत आवेश जो है क्या होता है? तो प्रति सेकेंड एक कूलाम आवेश जो है विद्युत आवेश एक एम्पेयर होता है। नेक्स्ट है, धातु ब्लॉकों में किसका पता लगाने के लिए अल्ट्रासोनिक का उपयोग किया जाता है? तो धातु ब्लॉक में जो है दरारों और दोषों का पता लगाने के लिए जो है अल्ट्रासाउंड का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, दो बिंदुओं के बीच वोल्टेज को मापने के लिए सभी परिपथों में वोल्टमीटर को कैसे जोड़ा जाता है? तो दो बिंदुओं के बीच जो है वोल्टेज को मापने के लिए जो है सभी परिपथों में जो है वोल्टमीटर को समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है। नेक्स्ट है, नाबार्ड का पूर्ण रूप क्या है? तो नाबार्ड का पूर्ण रूप होता है National Bank for Agriculture and Rural Development. Next है, पीएच मान सात से बढ़कर चौदह हो जाता है तो यह किसको दर्शाता है? तो पीएच मान जो है सात से बढ़कर अगर चौदह हो जाए तो यह क्षारीय विलयन को दर्शाता है। नेक्स्ट है, एल्काइन का सामान्य सूत्र क्या है? तो एल्काइन का सामान्य सूत्र जो है C N H two N minus two है। क्या है? C N H two N minus two जो है एल्काइन का सामान्य सूत्र है। किसी आंकड़े में माध्यम यानी मीन से विचलनों का योग हमेशा क्या होता है? तो किसी आंकड़े में जो है मीन यानी कि माध्यम, मीन को बोलते हैं एवरेज, एवरेज से विचलनों का योग जो है हमेशा शून्य होता है। नेक्स्ट है, द्रव अवस्था से ठोस अवस्था में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहता है? तो द्रव अवस्था से ठोस अवस्था में बदलने की प्रक्रिया को जो है हिमीकरण कहते हैं। नेक्स्ट है, किस प्रधानमंत्री की मृत्यु के बाद गुलजारीलाल नंदा ने दूसरी बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में पदभार संभाला? तो लाल बहादुर शास्त्री के मृत्यु के बाद जो है गुलजारीलाल नंदा ने जो है दूसरी बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में पदभार को संभाला था। नेक्स्ट है, कृष्णदेव राय किस साम्राज्य के शासक थे? तो कृष्णदेव राय जो है विजयनगर साम्राज्य के शासक थे। नेक्स्ट है, बालों का मुख्य संरचनात्मक पदार्थ कौन है? तो बालों का मुख्य संरचनात्मक पदार्थ जो है केराटिन है। अब हम लोग पढ़ेंगे RRB JE CBT इकतीस पाँच दो हज़ार उन्नीस के शिफ्ट वन को। तो पहला प्रश्न है, जब कॉपर ऑक्साइड को हाइड्रोजन के साथ गर्म किया जाता है तो तांबा धातु और पानी बनता है। इस अभिक्रिया में कॉपर ऑक्साइड का क्या होता है? तो जब कॉपर ऑक्साइड को हाइड्रोजन के साथ गर्म किया जाता है तो तांबा धातु और पानी बनता है। इस अभिक्रिया में जो है कॉपर ऑक्साइड का अपचयन होता है यानी कि रिडक्शन होता है। नेक्स्ट है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान जो है केबुल लामजाओ कहाँ पर स्थित है? केबुल लामजाओ जो है मणिपुर राज्य में स्थित है, जो एकमात्र तैरता हुआ विश्व का राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस जो है 22 मई को प्रत्येक साल मनाया जाता है। नेक्स्ट है, नी कैप को क्या कहा जाता है? तो नी कैप को पलिया यानी कि पेटेला कहा जाता है। नेक्स्ट है, अणुसूत्र जो है सी सिक्स एच सिक्स वाला चक्रीय हाइड्रोकार्बन जो है कैसा है?
तो अणुसूत्र सी सिक्स एच सिक्स वाला चक्रीय हाइड्रोकार्बन जो है कौन होता है? बेंजीन होता है। नेक्स्ट है, लाख बहोसी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो लाख बहोसी अभ्यारण्य जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है, सोडियम हाइड्रोक्साइड की जिंक के साथ अभिक्रिया के फलस्वरूप क्या उत्पन्न होता है? तो सोडियम हाइड्रोक्साइड की जिंक के साथ अभिक्रिया के फलस्वरूप जो है सोडियम जिंकेट उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है, चौदह मीटर प्रति सेकेंड की गति किसके समान है? तो चौदह मीटर प्रति सेकेंड की गति जो है पचास पॉइंट फोर किलोमीटर पर घंटा के समान होती है। नेक्स्ट है, किस वैज्ञानिक को अनुवांशिक के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो मार्गन और खुराना दोनों को, मार्गर और खुराना दोनों वैज्ञानिक को जो है अनुवांशिक के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। नेक्स्ट है, प्रतिरोध यानी कि आर इक्वल टू क्या होता है? तो आर इक्वल टू होता है वोल्टेज बाय धारा, यानी कि वोल्टेज का अनुपात जो है धारा से, यह जो है इक्वल होता है प्रतिरोध के। नेक्स्ट है, किस उपकरण में आर्किमिडीज के सिद्धांत का उपयोग होता है? तो हाइड्रोमीटर उपकरण में जो है आर्किमिडीज के सिद्धांत का उपयोग होता है। नेक्स्ट है, पीचर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो पीचर शब्द जो है बेसबॉल खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है, बाबूलाल मंडारी भारत के किस राज्य के पहले मुख्यमंत्री थे? तो बाबूलाल मंडारी जो है भारत के झारखंड राज्य के पहले मुख्यमंत्री थे। नेक्स्ट है, उस अंतरिक्ष यान का नाम क्या है जिससे मनुष्य ने चंद्रमा पर कदम रखा था? तो अपोलो 11 जो अंतरिक्ष यान है इसी के द्वारा जो है मनुष्य ने चंद्रमा पर कदम रखा था। नेक्स्ट है, ई के एस कॉस्मोस 2510 त्वरित चेतावनी प्रणाली युक्त पहला उपग्रह जो है यह किस देश के द्वारा प्रक्षेपित किया गया था? तो ई के एस कॉस्मोस जो है 2510 त्वरित चेतावनी प्रणाली वाला जो है पहला उपग्रह जो है यह रूस देश के द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। नेक्स्ट है, एक घंटे का कितना भाग 48 सेकंड के बराबर होता है? तो एक घंटे का एक बाय पचहत्तरवां भाग जो है 48 सेकंड के बराबर होता है। अब हम लोग जो है RRB JE के सीबीटी इकतीस पाँच दो हज़ार उन्नीस के शिफ्ट दो को पढ़ेंगे। तो पहला प्रश्न है, शैवाल को नियंत्रित करने के लिए आमतौर पर किस रसायन का उपयोग किया जाता है? तो शैवाल को नियंत्रित करने के लिए जो है आमतौर पर कॉपर सल्फेट रसायन का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में बाद में खोए जाने वाले तत्वों के लिए जगह छोड़ी गई थी, किस तत्वों की आवर्त सारणी के बाद में जगह मिली है? तो मेंडलीफ ने आवर्त सारणी में बाद में खोए जाने वाले तत्वों के लिए जो है जगह छोड़ी गई थी, यह जो है जर्मेनियम तत्वों को बाद में आवर्त सारणी में जगह मिला था। नेक्स्ट है, किस भारतीय राज्य में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे अधिक वन क्षेत्र है? तो मध्य प्रदेश में जो है, मध्य प्रदेश राज्य में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे अधिक वन क्षेत्र है। नेक्स्ट है, फिनोल्फथेलिन को किसके साथ मिलाने पर गुलाबी रंग हो जाता है?
तो फिनोल्फथेलिन को जो है क्षार के साथ मिलाने पर गुलाबी रंग हो जाता है उसका। नेक्स्ट है, संतुलित रासायनिक समीकरण किसके अनुरूप होता है? तो संतुलित रासायनिक समीकरण जो है द्रव्यमान संरक्षण का नियम के अनुरूप होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग पर जो है एंजियोप्लास्टी की जाती है? तो मानव शरीर के हृदय अंग पर जो है एंजियोप्लास्टी की जाती है। नेक्स्ट है, रदरफोर्ड प्रयोग में अल्फा कण को एक पतली कौन सी पन्नी पर रखा गया था? तो रदरफोर्ड प्रयोग में जो है अल्फा कणों को एक पतली सोने की पन्नी पर डाला गया था। नेक्स्ट है, लगातार दो संपीड़न या लगातार दो विरलन यानी कि रेक्टिफिकेशन के बीच की दूरी को क्या कहता है? तो लगातार दो संपीड़न या लगातार दो विरलन के बीच की दूरी को जो है तरंग दैर्ध्य कहते हैं। क्या कहते हैं? तरंग दैर्ध्य। नेक्स्ट है, मानव शरीर की एक कोशिका में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो मानव शरीर की एक कोशिका में जो है छियालीस गुणसूत्र होते हैं। नेक्स्ट है, अपवर्तन के बाद उत्तल लेंस के उसी तरफ आभासी आवर्धित सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को कहाँ रखा जाना चाहिए? तो अपवर्तन के बाद उत्तल लेंस के उसी तरफ आभासी आवर्धित सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए जो है वस्तु को फोकस एफ वन और ऑप्टिक्स सेंटर जीरो के बीच रखना चाहिए। नेक्स्ट है, रासायनिक प्रतीक का पहला अक्षर हमेशा किसमें लिखा जाता है? तो रासायनिक प्रतीक का पहला अक्षर जो है हमेशा बड़े अक्षर यानी कैपिटल लेटर में लिखा जाता है। नेक्स्ट है, धनराज पिल्ले किस खेल से संबंधित है? तो धनराज पिल्ले जो है हॉकी खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है, जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी जो है किसका अध्ययन है? तो जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी का अध्ययन जो है इसमें जो है जानवरों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा विटामिन शरीर में कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है? तो विटामिन डी जो है शरीर में कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है। नेक्स्ट है, कौन सी मिसाइल एक भारतीय तीसरी पीढ़ी की fire and forget anti tank guided missile है? फायर एंड फॉरगेट यानी कि दागो और भूल जाओ। देखिए यहाँ पर जो है हिंदी को इंग्लिश में कर दिया गया है ट्रांसफ़र, और ये तीसरी पीढ़ी का मिसाइल है जो हम लोग बोलते हैं दागो और भूल जाओ, तो ये है नाग मिसाइल को कहा जाता है। तो इस तरह से भी आपको घुमा करके दे दिया जाएगा, मतलब अगर कोई हिंदी जो शब्द है उसको इंग्लिश में कन्वर्ट करके आपको क्वेश्चन पूछ दिया जा सकता है। तो इस तरह से भी आपको क्वेश्चन पूछ सकता है। अगर किसी का हिंदी नाम है दागो और भूल जाओ और उसको क्या दिया गया है अभी फायर एंड फॉरगेट, मतलब दागो और भूल जाओ, यह जो है तीसरी पीढ़ी का नाग मिसाइल है। नेक्स्ट है, कास्टिक पोटास का रसायन सूत्र क्या है? तो कास्टिक पोटास का रसायन सूत्र जो है के ओ एच होता है। नेक्स्ट है, एक सोनार में समुद्री जल से संचालित ध्वनि की चाल भी है। पराश्रव्य सिग्नल के संचरण एवं प्राप्ति के बीच समय अंतराल जो है टी है और पराश्रव्य ध्वनि द्वारा तय की गई कुल दूरी जो है टू डी के बीच का संबंध क्या होगा?
तो टू डी इजकल टू क्या होगा? भी इंटू टी होगा। नेक्स्ट है प्रून यानी कि प्रून्स किसे कहा जाता है? तो प्रून जो है सूखे आलू बुखारे को कहा जाता है, सूखे आलू बुखारे को प्रून कहा जाता है। नेक्स्ट है किस खेल को पहले ब्रिटिश एम्पायर गेम्स कहा जाता था? तो कॉमनवेल्थ गेम्स को जो है पहले ब्रिटिश एम्पायर गेम्स भी कहा जाता था। नेक्स्ट है गेहूं के भूसे को अनाज के भारी बीजों से अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो गेहूं के भूसे को अनाज के भारी बीजों से अलग करने की प्रक्रिया को जो है ओसाना कहते हैं। नेक्स्ट है कौन सा कार्यात्मक समूह जो है अल्कोहल की निरूपित करता है? तो ओ एच जो कार्यात्मक समूह है यह अल्कोहल को निरूपित करता है, ओ एच जो है अल्कोहल को निरूपित करता है। नेक्स्ट है आसमान में कौन सा तारा बिल्कुल भी घूमता नहीं हुआ प्रतीत नहीं होता है? तो आसमान में जो है ध्रुव तारा बिल्कुल भी घूमता हुआ प्रतीत नहीं होता है। नेक्स्ट है किसी चालक की प्रतिरोधकता किसके वक्रानुपाती होती है? तो किसी चालक की प्रतिरोधकता जो है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल के वक्रानुपाती होती है। नेक्स्ट है उत्प्लावन बल यानी कि बॉयलेंट फोर्स का परिमाण जो है किस पर निर्भर करता है? तो उत्प्लावन बल यानी कि बॉयलेंट फोर्स का परिमाण जो है द्रव के घनत्व और आयतन पर निर्भर करता है। नेक्स्ट है जल जनित रोगों के रोगजनक जीवाणु को मारने की प्रक्रिया जिसे अस्पताल की सुरक्षा के लिए उपयोग किया जाता है वह क्या कहलाती है? तो जल जनित रोगों के रोगजनक जीवाणु को मारने की प्रक्रिया जो है जिसे अस्पताल की सुरक्षा के लिए उपयोग किया जाता है यह जो है रोगाणुनाशक कहलाता है। क्या कहलाता है? रोगाणुनाशक। नेक्स्ट है समुद्र में उच्च ज्वार भाटा और निम्न ज्वार भाटा उत्पन्न होने के कारण क्या है? तो समुद्र में जो है उच्च ज्वार भाटा और निम्न ज्वार भाटा उत्पन्न होने के कारण क्या होता है? यह चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो होता है, चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो है समुद्र में उच्च ज्वार भाटा और निम्न ज्वार भाटा उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट है किसी वस्तु को तुरंत विरामावस्था से चलना शुरू करने के लिए घर्षण से निपटने के लिए आवश्यक बल को क्या कहता है? तो किसी वस्तु को तुरंत विरामावस्था से चलना शुरू करने के लिए घर्षण से निपटने के लिए आवश्यक बल को स्थैतिक घर्षण कहते हैं। क्या करते हैं? स्थैतिक घर्षण। नेक्स्ट है कांच के प्रिज्म से हवा में जाने वाली प्रकाश किरणें किस प्रकार झुकेगी? तो कांच के प्रिज्म से हवा में जाने वाली प्रकाश की किरणें जो है लंब से दूर झुकेगी। क्या होगी? लंब से दूर झुकेगी। नेक्स्ट है कालिदास के द्वारा किसकी रचना की गई थी? कालिदास के द्वारा जो है कुमार संभवम की रचना की गई थी। अब हम लोग जो है RRB JE के सीबीटी इकतीस पाँच दो हज़ार उन्नीस के शिफ्ट थ्री को पढ़ेंगे। तो पहला प्रश्न है ईटानगर किसकी राजधानी है? तो ईटानगर जो है अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है। नेक्स्ट है पोटेशियम की परमाणु त्रिज्या सोडियम से कितनी होती है? तो पोटेशियम की परमाणु त्रिज्या जो है सोडियम से क्या होती है? अधिक होती है। नेक्स्ट है डीएनए अनुक्रमण में जीन को चिन्हित करने की प्रक्रिया को क्या कहता है? तो डीएनए अनुक्रमण में जो है जीन को चिन्हित करने की प्रक्रिया जो है एनोटेशन कहते हैं, एनोटेशन कहा जाता है इसे।
नेक्स्ट है, कौन सा धात्विक तत्व जो है पानी से अधिक सघन होता है? तो कैल्शियम धात्विक तत्व जो है पानी से अधिक सघन होता है, पानी से अधिक सघन होता है ये कैल्शियम धातु तत्व। नेक्स्ट है, सांद्रित सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन का पीएच मान जो है कितना है? तो सांद्रित सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन का पीएच मान जो है कितना होता है? चौदह होता है। नेक्स्ट है, क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है? तो क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है कितना होता है? दो आठ सात होता है, यानी कि क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा? सत्रह है, इसको क्लोरीन सत्रह होता है, इसीलिए जो है पहला कक्षा में उसका दो होगा, दूसरा कक्षा में आठ होगा और तीसरा यानी कि आखिरी कक्षा में सात होगा। नेक्स्ट है, सिनेबार एक अयस्क है किसका? तो सिनेबार अयस्क है पारा का, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट है, कौन सा उपकरण सूर्य के प्रकाश को बिजली में परिवर्तित करता है? तो सौर सेल जो है, यह सौर सेल उपकरण सूर्य के प्रकाश को बिजली में परावर्तित करता है। नेक्स्ट है, कौन सी ग्रंथि शरीर के अंदर ऊर्जा मुक्त की दर को नियंत्रित करती है? तो अग्नाशय ग्रंथि जो है शरीर के अंदर ऊर्जा मुक्ति की दर को नियंत्रित करती है। नेक्स्ट है, सोनार की मदद से मापा जा सकता है किसे? तो सोनार की मदद से मापा जाता है पानी के अंदर मौजूद वस्तुओं की दूरी, दिशा और गति को मापा जाता है। नेक्स्ट है, वह अभिक्रिया जिसमें दो यौगिक अपने आयनों का आदान प्रदान करके दो नए यौगिक बनाते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो वह अभिक्रिया जिसमें दो यौगिक जो है अपने आयनों का आदान प्रदान करके दो नए यौगिक बनाते हैं उसे दोहरी विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? दोहरी विस्थापन अभिक्रिया। नेक्स्ट है, मादा प्रजनन कोशिका का नाम क्या है? तो मादा प्रजनन कोशिका का नाम क्या है? अंडा है। नेक्स्ट है, कौन सी प्राणी सामान्यतः अपने शरीर को फंसाने के लिए एक जाल बुनता है? तो मकड़ी जो है, मकड़ी प्राणी, यह सामान्यतः अपने शिकार को फंसाने के लिए एक जाल बुनता है। नेक्स्ट है, यदि किसी परिपथ में कई सारे बल्ब श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हो तो कोई एक बल्ब बंद हो जाए तो अन्य बल्बों पर क्या प्रभाव होगा? यदि किसी परिपथ में कई सारे बल्ब श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं तो कोई एक बल्ब जो है बंद हो जाए तो अन्य बल्बों पर जो है क्या प्रभाव होगा? अन्य सभी बल्ब जो है जलना बंद कर देंगे। नेक्स्ट है, झीलों में नाइट्रोजन और फास्फोरस की अत्यधिक मात्रा को क्या कहता है? तो झीलों में नाइट्रोजन और फास्फोरस की अत्यधिक मात्रा को जो है सुपोसी कहते हैं। क्या कहते हैं? सुपोसी। नेक्स्ट है, इकोकार्डियोग्राफ में किसका उपयोग किया जाता है? तो इकोकार्डियोग्राफ में जो है अल्ट्रासाउंड का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो मुगल साम्राज्य का जो है संस्थापक जो है कौन था? बाबर था। नेक्स्ट है, भोपाल गैस त्रासदी जो है कब हुई थी? तो भोपाल गैस त्रासदी जो है उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी।
और इसमें यह भी पूछ दिया जाता है कभी कभी कि भोपाल गैस त्रासदी में जो है कौन सा गैस लीक हुआ था, तो मिथाइल आइसोसाइनाइड, ठीक है। नेक्स्ट है, किस नृत्य में कलाकार जो है पोटलोई नामक बेलनाकार स्कर्ट पहनते हैं? तो मणिपुर नृत्य में जो है कलाकार पोटलोई नामक बेलनाकार स्कर्ट पहनते हैं। नेक्स्ट है, वह पदार्थ जो सहसंयोजी बंध बनाने के लिए एक इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करता है, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन युग्म का दान करता है, क्या कहलाता है? तो वह पदार्थ जो सहसंयोजी बंध बनाने के लिए जो है एक इलेक्ट्रॉन युग्म को दान करता है वह लुईस क्षार कहलाता है। क्या कहलाता है? लुईस क्षार। नेक्स्ट है, मध्य आंचलिक परिषद की इक्कीसवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई थी? तो मध्य आंचलिक परिषद की इक्कीसवीं बैठक जो है लखनऊ में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट है, पृथक्करण फलन का उपयोग किसके मिश्रण के पृथक्करण के लिए किया जाता है? तो पृथक्करण फलन का उपयोग जो है अभिमिश्रणीय तरल पदार्थों के मिश्रण के पृथक्करण के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, मायोसिन और एक्टिन क्या है? तो मायोसिन और एक्टिन जो है मांसपेशीय प्रोटीन है। क्या है? मायोसिन और एक्टिन जो है क्या है? मांसपेशीय प्रोटीन है। अब हम लोग जो है RRB JE के सीबीटी एक छः दो हज़ार उन्नीस की शिफ्ट वन को पढ़ेंगे। तो पहला प्रश्न है, देखिए, सीलिंग फैन और साइकिल में हब और धुरी के बीच घर्षण को कम करने के लिए किस मशीन पुर्जे का उपयोग किया जाता है? तो सीलिंग फैन जो होता है, जो हम लोग के सर के ऊपर रहता है घर में, और साइकिल के हब और धुरी के बीच जो है घर्षण को कम करने के लिए जो है बॉल बेयरिंग मशीन का उपयोग किया जाता है। बॉल बेयरिंग मशीन का उपयोग का पुर्जा का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, किसी ध्वनि तरंग के प्रति इकाई समय में किए गए दोलन की संख्या कौन सी होती है? तो किसी ध्वनि तरंग के प्रति इकाई समय में किए गए दोलन की संख्या जो है उसकी आवृत्ति कहलाती है, उसकी फ्रिक्वेंसी कहलाती है। नेक्स्ट है, श्वेत प्रकाश के सात रंगों में से कौन सा कांच के प्रिज्म द्वारा प्रकाश के परिक्षेपण के बाद सबसे कम विचलित होता है? तो श्वेत प्रकाश के सात रंगों में से जो है लाल जो, जो है लाल रंग या कांच के प्रिज्म से जो है प्रकाश के परिक्षेपण के बाद जो है सबसे कम विचलित होता है, मतलब सबसे कम विचलित होता है लाल रंग। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे लंबा विषैला सांप कौन है? तो दुनिया का सबसे लंबा और विषैला सांप जो है किंग कोबरा है। कौन है? King cobra. Next है, कान का कौन सा भाग ध्वनि कंपनों को विद्युत संकेतों में बदलता है? तो कान का जो है कार्लिया, तो कान का जो है कॉर्लिया भाग जो है ध्वनि कंपनों को विद्युत संकेतों में बदलता है, कॉर्लिया। नेक्स्ट है, वह रासायनिक प्रक्रिया जिसके द्वारा ग्लूकोज को अवायवीय रूप से तोड़ा जाता है क्या कहलाती है? वह रासायनिक प्रक्रिया जिसके द्वारा ग्लूकोज को अवायवीय रूप से तोड़ा जाता है वह क्या कहलाती है? किण्वन कहलाती है, फर्मेंटेशन कहलाती है।
नेक्स्ट है, मानव की आंख किस सिद्धांत पर काम करती है? तो मानव की आंख जो है, हम लोग का आंख प्रकाश के अपवर्तन के सिद्धांत पर काम करती है। नेक्स्ट है, एक ही तत्व या अलग अलग तत्वों के परमाणु एक साथ मिलकर क्या बना सकते हैं? तो एक ही तत्व या अलग अलग तत्वों के परमाणु जो है एक साथ मिलकर अणु बना सकते हैं। नेक्स्ट है, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? तो जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? C A S O four two H two O होता है। नेक्स्ट है, विटामिन बी वन को और किस नाम से जाना जाता है? तो विटामिन बी वन को जो है थियामीन नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, दिल्ली की पहली महिला शासक कौन थी? तो दिल्ली की पहली महिला शासक जो है कौन थी? रजिया सुल्तान थी। नेक्स्ट है, फुलेरीन में कितने कार्बन परमाणु होते हैं? तो फुलेरीन में जो है साठ कार्बन परमाणु होते हैं। कितने होते हैं? साठ। नेक्स्ट है, जब किसी समीकरण के दोनों और प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या समान होती है तो यह क्या कहलाता है? तो जब किसी समीकरण के दोनों और प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या समान होती है तो यह जो है संतुलित समीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? संतुलित समीकरण। नेक्स्ट है, बटनों का माध्य मीन्स जो है चौदह है और मानक विचलन कितना है इसका? पाँच है। तो विचलन गुणांक कितना होगा? तो विचलन गुणांक जो है पैंतीस पॉइंट सेवन परसेंट होगा। नेक्स्ट है, एथेनोइक एसिड को सामान्यतः क्या कहता है? तो एथेनोइक एसिड को सामान्यतः एसिटिक एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं? Acetic acid. नेक्स्ट है, किसी तत्व के परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या किसके बराबर होती है? तो किसी तत्व के परमाणुओं में जो है प्रोटॉनों की संख्या परमाणु क्रमांक के बराबर होती है। नेक्स्ट है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी नदी है। नेक्स्ट है, भारत का पहला नागरिक कौन होता है? तो भारत का पहला नागरिक जो है राष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट है, पानी में सूर्य के प्रकाश के अभाव में उगने वाले पौधे को क्या कहा जाता है? तो पानी में सूर्य के प्रकाश के अभाव में उगने वाले पौधे को कवक कहते हैं। क्या कहते हैं? कवक। नेक्स्ट है, केले के खाने योग्य हिस्सा क्या कहलाता है? तो केले का खाने योग्य हिस्सा जो है अंतःफल भित्ति और मध्य फल भित्ति कहलाता है। नेक्स्ट है, कील की नोक नुकीली क्यों होती है? तो कील की नोक जो है नुकीली होती है क्यों? क्योंकि अपेक्षाकृत छोटे क्षेत्र पर लगने वाला बल अधिक दाब डालता है, इसीलिए। नेक्स्ट है, नो स्पिन नामक पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो नो स्पिन नामक जो पुस्तक है यह आत्मकथा है सेन वान की। किसकी आत्मकथा है? सेन वान की। नो स्पिन जो है पुस्तक सेन वान की आत्मकथा है। नेक्स्ट है, एक इकाई धनात्मक आवेश को अनंत से एक बिंदु तक स्थानांतरित करने में किया गया कार्य उस बिंदु पर किसके बराबर होता है? तो एक इकाई धनावेश आवेश को अनंत से एक बिंदु तक स्थानांतरित करने में किया गया कार्य जो है उस बिंदु पर विद्युत विभव के बराबर होता है।
नेक्स्ट है, एलन मस्क किसके संस्थापक है? तो एलन मस्क जो है स्पेस एक्स के संस्थापक है। नेक्स्ट है, फेरा का पूर्ण रूप क्या है? तो फेरा का पूर्ण रूप होता है फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट। क्या होता है? फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट जो है फेरा का पूर्ण रूप होता है। नेक्स्ट है, अस्थि मज्जा में मौजूद कौन सा हार्मोन आरबीसी उत्पादन को बढ़ावा देता है? तो अस्थि मज्जा में मौजूद जो है एरिथ्रोपोइटिन जो है नामक हार्मोन, एरिथ्रोपोइटिन नामक हार्मोन जो है आरबीसी उत्पादन को बढ़ावा देता है। नेक्स्ट है, यदि एक गोलीय दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब आभासी है तो आवर्धन का मान क्या होगा? तो एक गोलीय दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब जो है आभासी है तो आवर्धन का मान जो है धनात्मक होगा। क्या होगा? धनात्मक होगा आवर्धन का मान। नेक्स्ट है, रतौंधी रोग जो है किस विटामिन की कमी से होता है, यानी कि किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो रतौंधी रोग जो है विटामिन ए की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट है, ईस्टर का त्यौहार किस दिन मनाया जाता है? तो ईस्टर का त्यौहार जो है रविवार को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, किस जीवाश्म ईंधन में ब्यूटेन इसका मुख्य घटक होता है? तो एलपीजी जीवाश्म ईंधन में जो है ब्यूटेन इसका मुख्य घटक होता है। नेक्स्ट है, सूर्य और इसके चारों ओर चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंडों को क्या कहा जाता है? तो सूर्य और इसके चारों ओर चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंडों को जो है सौर मंडल कहा जाता है। नेक्स्ट है, टेल्यूरियम नामक तत्व क्या है? तो टेल्यूरियम नामक तत्व जो है उपधातु है। क्या है? उपधातु है। नेक्स्ट है, स्वाद को परखने के लिए कौन सा तंत्रिका उत्तरदायी होता है? तो स्वाद को परखने के लिए जो है जिहांस ग्रहणीय तंत्रिका जो होता है, जिहांस ग्रहणीय तंत्रिका, यही उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके क्या उत्पन्न करता है? तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल दोनों पैदा करता है, उत्पन्न करता है। नेक्स्ट है, एड्स का विषाणु शरीर में किसको नष्ट कर देता है? तो एड्स का विषाणु जो है यानी वायरस जो है शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र को नष्ट कर देता है। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की सीटों की संख्या 525 से बढ़ा करके 545 की गई थी? तो इकतीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1973 के द्वारा जो है लोकसभा की सीटों की संख्या 525 से बढ़ा करके 545 की गई थी। अब हम लोग जो है अब हम लोग जो है RRB JE के सीबीटी एक छः दो हज़ार उन्नीस के शिफ्ट दो को पढ़ेंगे। तो पहला प्रश्न है, देखिए, सोडियम क्लोराइड यानी कि NaCl में मौजूद धनायन कौन सा होता है? तो सोडियम क्लोराइड में जो है मौजूद धनायन जो होता है कौन होता है? Na plus होता है। क्या होता है? Na होता है। नेक्स्ट है, किसी ध्वनिक तरंग की आवृत्ति 2000 हर्ट्ज है और उसकी तरंग दैर्ध्य जो है 0.2 मीटर है, तो ध्वनि तरंग की चाल कितनी होगी? तो किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति जो है 2000 हर्ट्ज है और उसकी तरंग दैर्ध्य जो है 0.2 मीटर है, तो ध्वनि तरंग की चाल जो है 400 मीटर पर सेकेंड होगी। कितनी होगी ध्वनि की चाल?
400 मीटर पर सेकेंड होगी। नेक्स्ट है, जब कोई प्रकाश किरण एक सघन माध्यम से एक विरल माध्यम में जाता है, माना कांच से हवा में जा रहा है, प्रवेश करती है, तो प्रकाश किरण जो है किसकी ओर झुकती है? तो जब कोई प्रकाश किरण जो है एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाता है, जैसे कि मान लीजिए कांच से हवा में जाएगी, प्रवेश करती है, तो प्रकाश किरण जो है किसकी ओर झुकेगी? तो प्रकाश की किरण जो है अविलंब से दूर झुकेगी। नेक्स्ट है, कोई वस्तु द्रव में कब तैरती है? तो कोई वस्तु जो है द्रव में जब तैरेगी, जब वस्तु का घनत्व जो है द्रव से कम हो, तभी वह वस्तु जो है द्रव में तैरेगी। नेक्स्ट है, एल्काइन हाइड्रोकार्बन में एक या एक से अधिक क्या होते हैं? तो एल्काइन हाइड्रोकार्बन में जो है एक या एक से अधिक जो है त्रिबंध होते हैं। क्या होते हैं? त्रिबंध होते हैं। नेक्स्ट है, थायराइड की कार्यप्रणाली को नियंत्रित करने वाला खनिज कौन है? तो थायराइड की कार्यप्रणाली को नियंत्रित करने वाला खनिज जो है कौन है? आयोडीन है। क्या है? आयोडीन। नेक्स्ट है, जब ध्वनि ठोस सतह से टकराती है तो क्या होगा? तो जब ध्वनि जो है ठोस सतह से टकराएगी तो ध्वनि जो है अवशोषित और परावर्तित हो जाती है। क्या होती है? ध्वनि अवशोषित होती है और परावर्तित हो जाती है। नेक्स्ट है, समुद्र में मौजूद हरे पौधे मछली की सांस लेने में किस प्रकार मदद करते हैं? तो समुद्र में मौजूद जो होता है हरा पौधा, वो मछली की सांस लेने में किस प्रकार मदद करता है? तो वह मछली को सांस लेने में वे ऑक्सीजन निकालते हैं और मछली उसके द्वारा जो है सांस लेती है। नेक्स्ट है, वाकर कप किस खेल से संबंधित है? तो वाकर कप जो है यह गोल्फ खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है, यदि एक बस किसी उत्तल दर्पण से पाँच मीटर की दूरी पर स्थित है और प्रतिबिंब जो है दर्पण के पीछे 2.5 मीटर की दूरी पर बनता है तो दर्पण का आवर्धन कितना होगा? तो दर्पण का आवर्धन जो है 0.5 होगा। कितना होगा? दर्पण का आवर्धन 0.5। नेक्स्ट है, तिपाई मुख बांध। तिपाई मुख बांध जो है किस राज्य में है? तो तिपाई मुख बांध जो है मणिपुर राज्य में है। नेक्स्ट है, सारे जहां से अच्छा गाने के बोल किसने लिखे हैं? तो सारे जहां से अच्छा जो है गाना, इसके बोल जो है मोहम्मद इकबाल ने लिखा है। किसने लिखा है? मोहम्मद इकबाल ने। नेक्स्ट है, सोडियम कार्बोनेट एक क्षारीय लवण है क्योंकि यह जो है एक क्या है? तो सोडियम कार्बोनेट जो है एक क्षारीय लवण है क्योंकि यह जो है एक दुर्लभ अम्ल और प्रबल क्षार लवण होता है। क्या होता है? एक दुर्लभ अम्ल और प्रबल क्षार होता है, इसलिए जो है सोडियम कार्बोनेट एक क्षारीय लवण है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू.